प्राचीन शनि मंदिर के अंदर एक ये अद्वितीय वास्तुकला का, शिल्पकला का एक नमूना है। ये देखिए आप, एक प्रतिमा है जिसमें भगवान कृष्ण के जन्म के पश्चात उसको वसुदेव जी और नंद बाबा, ये दोनों जब उन्होंने जन्म हुआ था तो नंद बाबा अपने गांव ले जा रहे थे और यमुना जी उछाल ले रही थी। मैं आपसे निवेदन करूँगा मुकेश जी, एक ये डालेंगे तो किस प्रकार से भगवान कृष्ण के पैरों के भगवान, ये देखिए एक बूंद भी नीचे नहीं गिर रहा है और जो ही ये पानी उनके पैरों के स्पर्श करेगा, यमुना जी जब हिलोर मार रही थी और भगवान कृष्ण के पैरों के साथ ही जो टच होने के साथ ही वो शांत हो गई। आप देख रहे हैं ये पानी इसके अंदर है और ये पानी और डाल रहे हैं, कोई इसमें कोई भी और संपर्क नहीं है, सीधा पानी नीचे नहीं जा रहा है, इकट्ठा हो रहा है। ये आप देख रहे हैं, जो ही ये पानी भगवान कृष्ण के पैरों के स्पर्श होगा और ये पानी की धार नीचे बहने लगेगी। ये देखिए, और ये पूरा खाली हो जाएगा। ये एक निर्माण का, एक उस समय के कारीगरों का अप्रतिम और शानदार नमूना है। मैं आपको जानकारी देना चाहूँगा मनोज जी, इस मंदिर के अंदर बड़ी संख्या में विदेशी पर्यटकों के द्वारा भी आकर के शनि की पूजा अर्चना, हवन और वैदिक आराधना की जाती है। ये देखिए किस प्रकार से ये पूरा पानी एकदम समाप्त हो जाएगा, पूरा खाली हो जाएगा।
पूरा खाली हो गया। जी।
ये भी एक इस यहाँ पे वास्तुकला का अद्वितीय नमूना है।
जी, तो आप देखें, मतलब इस तरीके की जो चीज़ें आज नहीं बन सकती, जो बहुत पहले बन चुकी हैं और बिना किसी ज़्यादा कारीगरी के, बिना किसी तकनीकी, बिना किसी बिजली, बिना किसी मशीन के अद्वितीय नमूने आपके सामने पेश हैं।